हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? GK 2020 यूट्यूब चैनल के करंट अफेयर वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत है। आज है 5 अगस्त 2020 और सभी बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का करंट अफेयर का वीडियो तैयार किया है। क्वालिटी की दृष्टि से सुपर से भी ऊपर है हमारा यह वीडियो और यह वीडियो आप लास्ट तक देखें। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और आज के वीडियो के क्वेश्चन की PDF File नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और यदि हमारी इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन, मोहम्मद इरफान अली किस देश के अगले राष्ट्रपति होंगे? यहां आप इमेज में देख सकते हैं मोहम्मद इरफान अली वो गुयाना देश के अगले राष्ट्रपति होंगे। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है गुयाना, और वहां के नए राष्ट्रपति बन गए हैं मोहम्मद इरफान अली। तो इनसे जुड़े हुए तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसा कि मोहम्मद इरफान अली गुयाना के किस मंत्री के रूप में कार्यरत हो चुके हैं, यानी कि वो पूर्व गुयानी आवास मंत्री थे और वो बन गए हैं अब वहां के राष्ट्रपति। मोहम्मद इरफान अली किस विपक्षी पार्टी के नेता है? पीपुल्स प्रोग्रेसिव पार्टी के यह विपक्षी नेता है। और मोहम्मद इरफान अली किसका स्थान लेंगे? डेविड आर्थर ए ग्रेंजर का स्थान लेंगे मोहम्मद इरफान अली। और यहां आप देख सकते हैं गुयाना के जो पूर्व राष्ट्रपति है डेविड आर्थर ए ग्रेंजर, और इसका स्थान लेने जा रहे हैं मोहम्मद इरफान अली। और बात करते हैं जब गुयाना देश की, तो यह कहां पर स्थित है? यहां मैं आपको लोकेशन दिखाना चाहूंगा। तो यहां पर है यह उत्तर अमेरिका और यह है दक्षिण अमेरिका, और दक्षिण अमेरिका में यहां पश्चिम में स्थित है यह गुयाना देश। और गुयाना दक्षिणी अमेरिका का एक देश है जिसकी कैपिटल का नाम क्या है? George town. गुयाना की करेंसी है गुयानीज डॉलर। और यहां पर भारतीयों की संख्या सबसे अधिक है। यह बात भी हमें जान लेनी चाहिए कि गुयाना देश में भारतीयों की संख्या भी बहुत अधिक है। तो दोस्तों इसी तरह हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखूंगा। हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है लाइक करना मत भूलिएगा। दूसरा क्वेश्चन, हर साल अगस्त के पहले सप्ताह को किस सप्ताह के रूप में मनाया जाता है? अगस्त का पहला सप्ताह, यानी कि 1 अगस्त से लेकर 7 अगस्त तक के इस सप्ताह को विश्व स्तनपान सप्ताह के रूप में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, विश्व स्तनपान सप्ताह। तो इनसे जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन भी बन सकता है, कि वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग वीक 2020 यानी कि विश्व स्तनपान सप्ताह कब मनाया जाता है? 1 अगस्त से लेकर 7 अगस्त तक। और यहां आप इमेज के जरिए भी याद रख सकते हैं, 1 अगस्त से लेकर 7 अगस्त तक वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग वीक मनाया जाता है। और यह सप्ताह मनाने का उद्देश्य क्या है? माताओं और शिशुओं के लिए स्तनपान के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने हेतु प्रतिवर्ष यह सप्ताह मनाया जाता है। 2020 में भी यह सप्ताह मनाया जा रहा है। तो इस साल के विश्व स्तनपान सप्ताह 2020 की थीम क्या रखी गई है? तो दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इस साल की थीम रखी गई है support breast feeding for a healthier planet, जो इस साल की थीम रखी गई है। और विश्व स्तनपान सप्ताह का आयोजन किसके द्वारा किया जाता है? 1991 से WABA यानी कि वाबा, WHO यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और यूनिसेफ के द्वारा यह प्रतिवर्ष विश्व स्तनपान सप्ताह मनाया जाता है। यह हमारे तीन इंटरनेशनल जो अथॉरिटी है, ऑर्गेनाइजेशन है, उनके द्वारा। लेकिन मैंने आपको कई बार WHO के बारे में भी बताया, यूनिसेफ के बारे में भी बताया, लेकिन यहां WABA के बारे में मैं पहली बार बताने जा रहा हूं। इसका पूरा नाम है world alliance for breast feeding, जिसका मुख्यालय मलेशिया के पेनांग में स्थित है। और WABA के संस्थापक कौन है? अनवर फजल। और WABA की स्थापना 14 फरवरी 1991 को हुई थी। तो यह फैक्ट भी आप याद रख लीजिए। तीसरा क्वेश्चन, हाल ही में कोना कोना उम्मीद कैंपेन किसने लॉन्च किया? कोना कोना उम्मीद कैंपेन लॉन्च किया है हाल ही में कोटक महिंद्रा बैंक ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है कोटक महिंद्रा बैंक ने कोना कोना उम्मीद नामक इस पहल का शुभारंभ किया है। तो यह क्या है? देखो, कोटक महिंद्रा बैंक ने कोरोना वायरस महामारी के दौरान अपने ग्राहकों में आशा और विश्वास कायम रखने के लिए नए ऑफर और भारी छूट वाले 2 महीने लंबे अभियान जिसका नाम है कोना कोना उम्मीद को शुरू करने की घोषणा की है। और इसीलिए यहां जिक्र किया गया है कोटक महिंद्रा बैंक का। तो यहां आप देख सकते हैं कोटक महिंद्रा बैंक के वर्तमान एमडी और सीईओ कौन है? उदय कोटक। और महिंद्रा कोटक महिंद्रा बैंक की स्थापना 2003 में हुई। कोटक महिंद्रा बैंक का हेडक्वार्टर महाराष्ट्र के मुंबई में स्थित है। चौथा क्वेश्चन, इंदिरा रसोई योजना कहां लॉन्च की जाएगी? इंदिरा रसोई योजना लॉन्च की जाएगी राजस्थान में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी राजस्थान। और राजस्थान में वर्तमान में कांग्रेस की सरकार है और इंदिरा गांधी जी कांग्रेस की ओर से पहली महिला मुख्य प्रधान भी बनी थी और इसीलिए आपको भी एक आइडिया लगा सकते हैं कि इंदिरा रसोई योजना का ताल्लुक किस राज्य से हो सकता है। तो इसी तरह भी आप आइडिया लगा सकते हैं, यानी कि राजस्थान सरकार ने इंदिरा रसोई योजना शुरू करने की बात कही है। तो राजस्थान में इंदिरा रसोई योजना कब लॉन्च की जाएगी? 20 अगस्त 2020 से यह राजस्थान में इंदिरा रसोई योजना लॉन्च की जाएगी। और राजस्थान सरकार के किस संकल्प को साकार करने की दिशा में एक और कदम यह उठाया गया है? तो नो हंगर नो स्लीप के संकल्प को साकार करने हेतु राजस्थान सरकार ने यह इंदिरा रसोई योजना लॉन्च की है। यानी कि एक भी व्यक्ति भूखा नहीं रहना चाहिए या भूखा सोना भी नहीं चाहिए। और इस योजना के तहत कितने रुपये में जरूरतमंद और गरीबों को स्वस्थ और पौष्टिक भोजन मिलेगा? बहुत ही अच्छी बात है कि रसोई इंदिरा रसोई योजना के तहत सिर्फ 8 रुपये प्रति प्लेट, यानी कि कुल लागत है 20 रुपये की और 12 रुपये है वो राजस्थान सरकार भुगतेगी और 8 रुपये है वो किसी भी खाने वाले व्यक्ति को भुगतान करना पड़ेगा। तो राजस्थान सरकार इंदिरा रसोई योजना पर कितने करोड़ खर्च करेगी? 100 करोड़ खर्च करेगी। और यहां आप देख सकते हैं अशोक गहलोत ने यह घोषणा की है। तो यहां यह फैक्ट भी याद रख लीजिए कि गरीबों को रियायती दरों पर भोजन उपलब्ध करवाया जाएगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने यह घोषणा की और हर साल खर्च होंगे कितने? 100 करोड़ रुपए। और बात करते हैं इस योजना की, तो इस योजना के बारे में भी आप जान लीजिए कि जिस तरह शिव थाली परोसी जा रही है महाराष्ट्र में, तो इसी के तर्ज पर राजस्थान ने यह कदम उठाया है। तो इंदिरा रसोई योजना, इस योजना के तहत 100 ग्राम दालों, 100 ग्राम सब्जियों, 250 ग्राम चपाती और आचार का एक मेनू 4.87 करोड़ लोगों को परोसा जाएगा। प्रति प्लेट 20 रुपये का खर्च आएगा, जिसमें राज्य सरकार 12 रुपये देगी और शेष 8 रुपये लाभार्थी द्वारा भुगतान किया जाएगा। तो यह जो स्कीम है इसी के बारे में इतने फैक्ट याद रख लीजिए। पांचवा क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा शहर 3 लाख सीसीटीवी कैमरों वाला भारत का सबसे ज्यादा निगरानी वाला शहर बन गया है? बहुत ही अच्छी बात सामने आ रही है कि एक शहर में 3 लाख निगरानी वाले ऐसे सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं और हमारे भारत देश का ऐसा पहला शहर बन गया है हैदराबाद। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है तेलंगाना की कैपिटल हैदराबाद में 3 लाख ऐसे सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं।
और ब्रिटेन की एक कंपनी कंपेरिटेक द्वारा प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार विश्व स्तर पर शीर्ष 20 सबसे अधिक सर्वेक्षण वाले शहरों में 16वें स्थान पर रखा गया है हैदराबाद को। हैदराबाद में 3 लाख सीसीटीवी कैमरे हैं, जबकि चीन के ताइयुआन, क्या नाम है, ताइयुआन में चार लाख पैंसठ हजार दो सौ पचपन सीसीटीवी कैमरों के साथ विश्व का पहला ऐसा शहर है। और इसी शहर का नाम मत भूलिएगा, ताइयुआन, और यह चीन देश का एक शहर है। वहां तकरीबन इतने सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। और 1591 में कुतुब शाही वंश के मुहम्मद कुली कुतुब शाह ने मूसी नदी के किनारे हैदराबाद नामक नया नगर बसाया था। और यहां जब आंसर आता है हैदराबाद, तो हैदराबाद से जुड़े यह फैक्ट भी याद रख लीजिए कि हैदराबाद की स्थापना कब हुई, 1591 में। और किसने स्थापना की थी, तो मुहम्मद कुली कुतुब शाह ने। किस नदी के तट पर, तो मूसी नदी के तट पर यह नया हैदराबाद नामक नया नगर बसाया गया था। और हैदराबाद को निजाम का शहर भी कहा जाता है और मोतियों का शहर भी कहा जाता है हैदराबाद को। शहर में स्थित तेलुगु फिल्म उद्योग देश का दूसरा सबसे बड़ा चलचित्र निर्माता भी है, यह फैक्ट भी याद रख लीजिए। छठा क्वेश्चन, गांधी जी की याद में किस देश में सिक्के निकाले जाएंगे? तो यह हमारे भारत देश का बहुत ही बड़ा सम्मान हो सकता है कि गांधी जी की याद में ब्रिटेन देश में सिक्के निकाले जाएंगे। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी ब्रिटेन। तो देखो, ब्रिटेन सरकार की यह पहल वैश्विक स्तर पर महात्मा गांधी के विचार को बढ़ावा देने में मदद करेगी। और यहां पढ़ सकते हैं UK to issue Mahatma Gandhi coin. और यहां देख सकते हैं, तो इसी तरह हमारे भारत देश का भी सम्मान बढ़ेगा और गांधी जी का जो शांति का संदेश है वो विश्व भर में फैलेगा। और ब्रिटेन के जुड़ी यह सबसे बड़ी घटना है कि यूरोपियन यूनियन का 47 साल सदस्य रहा था ब्रिटेन, और ब्रेग्जिट को लेकर ब्रिटेन काफी मंथ तक चर्चा में रहा था। और ब्रिटेन के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? Boris Johnson. और जब ब्रेग्जिट हुआ तो ब्रिटेन से जुड़ा हुआ यह क्वेश्चन भी याद रख लो कि किस देश की सरकार ने 50 पेंस का ब्रेग्जिट स्मारक सिक्का जारी करने की घोषणा की, तो ब्रिटेन देश ने यह 50 पेंस का जो ब्रेग्जिट सिक्का है वो जारी किया 31 जनवरी 2020 को। और यहां इमेज में देख सकते हैं इस कॉइन को। और बात करते हैं हमारे पूज्य महात्मा गांधी जी की, यानी कि हमारे राष्ट्रपिता के। तो महात्मा गांधी जी का जन्म कब और कहां हुआ था? 2 अक्टूबर अठारह को गुजरात के पोरबंदर में महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था और पोरबंदर को सुदामा नगरी भी कहा जाता है। 2 अक्टूबर यानी कि गांधी जयंती को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? पूरे विश्व में अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में पूज्य बापू के जन्म दिवस को मनाया जाता है। और जब गांधी बापू का जन्म हुआ पोरबंदर में तो उनका जो जन्म स्थान है उसे कीर्ति मंदिर के रूप में जाना जाता है। और भारत की आजादी के कुछ महीनों के बाद 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी की हत्या कर दी गई थी और इसका नाम मुझे पता है लेकिन नाम लेना मैं नहीं चाहूंगा। सातवां क्वेश्चन, आधुनिक भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के डिजाइनर कौन थे? 15 अगस्त आने वाली है, सभी जो हमारे सरकारी कार्यालय है वहां पर हमारा राष्ट्र ध्वज यानी कि तिरंगा फहराया जाएगा। तो इस हमारे आधुनिक भारतीय राष्ट्र ध्वज की डिजाइन किसने तैयार की थी? पिंगली वेंकैया ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है पिंगली वेंकैया। और सुर्खियों में क्यों है? क्योंकि हाल ही में उनकी जयंती मनाई गई। तो देखो, पिंगली वेंकैया प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी और भारतीय राष्ट्र ध्वज के डिजाइनर पिंगली वेंकैया की जयंती कब मनाई गई? 2 अगस्त को मनाई गई पिंगली वेंकैया की जन्म जयंती। और पिंगली वेंकैया का जन्म कब और कहां हुआ था? तो याद रखो 2 अगस्त 1876 को वर्तमान में आंध्र प्रदेश के मछलीपट्टनम में पिंगली वेंकैया का जन्म हुआ था, जो हमारे आधुनिक राष्ट्र ध्वज के डिजाइनर एवं स्वतंत्रता सेनानी थे। और पिंगली वेंकैया एक गांधीवादी विचारक होने के साथ साथ वे एक भूवैज्ञानिक, लेखक और भाषाविद भी थे। और पिंगली वेंकैया ने अपना एक भाषण जापानी भाषा में भी दिया था। और वर्ष 1916 में उन्होंने एक पुस्तक प्रकाशित की जिसमें भारतीय राष्ट्र ध्वज को बनाने के लिए 30 डिजाइन प्रस्तुत किए गए थे। कितने? 30 डिजाइन प्रस्तुत किए गए थे और उनमें से जो तय किया गया वो है यह हमारा राष्ट्रध्वज। तो देखो, वर्ष 1931 में कांग्रेस ने कराची के सम्मेलन में पिंगली वेंकैया द्वारा डिजाइन किया गया केसरिया, सफेद और हरे रंग से बना राष्ट्रध्वज सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया गया, जिसमें केंद्र में गांधी जी का चरखा भी था। तो यहां अशोक चक्र के बजाय क्या था? गांधी जी का चरखा था। ओके, यह बात भी आप याद रख लीजिए। और इसे डिजाइन किया था पिंगली वेंकैया ने। आठवां क्वेश्चन, हाल ही में संजीवन नामक से एक मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है?
संजीवन नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है हाल ही में बिहार ने? यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए बिहार। और बिहार के मुख्यमंत्री कौन है? नीतीश कुमार। तो देखो, इस संजीवन मोबाइल ऐप का उद्देश्य क्या है? राज्य के आम नागरिकों को कोरोना वायरस यानी कि कोविड 19 के प्रबंधन से संबंधित नियमित अपडेट प्रदान करना और कोविड 19 परीक्षणों के लिए पंजीकरण करने में मदद करना। और राज्य में निजी प्रयोगशालाओं में कोविड 19 के परीक्षण की लागत को 2500 रुपये तक सीमित कर दिया गया है और यह कदम उठाया गया है बिहार में। और यहां आप देख सकते हैं जो संजीवन नामक मोबाइल ऐप जिसको बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने लॉन्च किया है। और बात करते हैं बिहार की, तो यहां आप मैप में देखिए कि एक तरफ है पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश और यहां पर है झारखंड। तीन राज्यों से जुड़ा हुआ है यह पश्चिम बंगाल, जिसकी कैपिटल का नाम क्या है? पटना। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल वर्तमान में कौन है? फागू चौहान। और बिहार के मुख्यमंत्री कौन है? नीतीश कुमार। और जो कैपिटल का नाम है पटना, तो मौर्य सम्राट अशोक जो पाटलिपुत्र यानी कि पटना में पैदा हुए थे। और कुछ यह फैक्ट भी याद रख लो कि बिहार के कुल जिलों की संख्या है 38। प्रथम मुख्यमंत्री थे श्री कृष्ण सिंह। और बिहार का राजकीय वृक्ष है पीपल, बिहार का राजकीय पुष्प है गेंदा, बिहार का राजकीय पक्षी है गोरैया और बिहार का राजकीय पशु है बैल। कई दिनों से मैंने आपको बिहार के बारे में नहीं बताया, तो एक बार फिर से हम रिवाइज भी कर लिया। नौवां क्वेश्चन, वर्ष 2020 का इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल कहां खेला जाएगा? बहुत ही कुछ जो क्रिकेट प्रेमी है उनके लिए बहुत ही अच्छा न्यूज है कि आईपीएल खेला जाएगा भारत में नहीं, लेकिन कहां पर? संयुक्त अरब अमीरात में यानी कि यूएई में यह वर्ष 2020 का आईपीएल खेला जाएगा। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है यूएई। तो देखो, वर्ष 2020 का इंडियन प्रीमियर लीग बोले तो आईपीएल कब संयुक्त अरब अमीरात में खेला जाएगा? तो यहां आप पोस्टर में पढ़ सकते हैं, 19 सितंबर से लेकर 10 नवंबर तक इस खेल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है। तो याद रखो, 19 सितंबर से 10 नवंबर तक यह यूएई में खेला जाएगा। और भारत में कोविड की मौजूदा स्थिति को ध्यान में रखते हुए भारत से बाहर यह टूर्नामेंट कराने का फैसला हमारे इस बोर्ड ने लिया है। और बात करते हैं आईपीएल की, तो इसे आयोजित किया जा रहा है यूएई में, लेकिन वहां पर कौन-कौन से शहर में यह मैच खेला जाने वाला है? तो आईपीएल के मैच किस शहर में खेले जाएंगे?
एक तो है दुबई, दूसरा है शारजा और तीसरा है यूएई की कैपिटल अबू धाबी। यहां पर यह मैच खेले जाएंगे। लेकिन यहां जो विश्व की सबसे ऊंची यह बिल्डिंग है जिसका नाम है बुर्ज खलीफा, वो किस शहर में स्थित है? दुबई में स्थित है। यह फैक्ट भी आप याद रख लीजिए। दसवां क्वेश्चन, नेशनल सैंपल सर्वे द्वारा प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार कितने प्रतिशत से अधिक भारतीयों के पास स्वास्थ्य बीमा नहीं है? हमारा नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन और उनके द्वारा एक बड़ा खुलासा हुआ है कि हमारे भारत देश में अभी तक 80% से अधिक भारतीयों के पास स्वास्थ्य बीमा नहीं है, हेल्थ पॉलिसी नहीं है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी 80%। इसका सीधा मतलब यह होता है कि बहुत से जो कोई भी व्यक्ति बीमार होते हैं तो वो किसी निजी अस्पताल का सहारा लेते हैं, लेकिन सरकारी अस्पतालों का यूज नहीं करते हैं। तो देखो, यह सर्वे किया है एनएसएस यानी कि नेशनल सैंपल सर्वे। तो एनएसएस के पचहत्तरवें दौर के सर्वेक्षण के तहत देश में स्वास्थ्य सेवा की स्थिति और रुग्णता पर चिंताजनक तथ्य सामने आए हैं। और इस सर्वेक्षण के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में लगभग 85.9% और शहरी क्षेत्रों में 80.9% लोगों के पास जो हेल्थ पॉलिसी है वो अभी तक नहीं है। और इसीलिए आपको एनएसएस के बारे में यह पता होना चाहिए। और बात करते हैं अब ग्यारहवें क्वेश्चन की। हाल ही में सुर्खियों में रहे शब्द काली बारिश का संबंध किस घटना से है? सुर्खियों में आई है काली बारिश, आपने कभी देखी है? पूरे इस जीवन काल में अभी तक एक बार ही यह काली बारिश हुई है। कब हुई है? 6 अगस्त 1945 को। क्यों ऐसा? क्योंकि उसी दिन अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा शहर पर एक परमाणु बम फेंका था और वहां जो बारिश हुई वो है काली बारिश। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है जापान परमाणु विस्फोट से ताल्लुक रखती है यह काली बारिश। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी जापान परमाणु विस्फोट। तो देखो, हाल ही में हिरोशिमा यानी कि जापान के एक जिला अदालत ने 1945 के परमाणु विस्फोट के बाद हुई काली बारिश से जीवित बचे चौरासी लोगों को पीड़ितों के रूप में मान्यता दे दी है। अब ये सभी लोग परमाणु विस्फोट के पीड़ितों के रूप में उपलब्ध निःशुल्क चिकित्सीय सुविधा का लाभ उठा सकते हैं। यानी कि अभी तक ऐसे चौरासी लोग बचे हैं। यह परमाणु बम जो 6 अगस्त 1945 को फेंका गया था हिरोशिमा में, वहां पर यह लोग बचे हुए हैं। और यह काली बारिश आखिर है क्या, ब्लैक रेन क्या है? तो परमाणु हमले से नष्ट हुई इमारतों का मलबा और कालिख बम से निकलने रेडियोधर्मी पदार्थों के साथ मिलकर वातावरण में एक मशरूम रूपी बादल के रूप में प्रकट हुआ।
और ये पदार्थ वायुमंडल में वाष्प के साथ संयुक्त हो गए, जिसके बाद काले रंग के बूंदों के रूप में धरती पर गिरने लगे, जिसे काली बारिश कहा जाता है। और यहां आप देख सकते हैं इस तरह की काली बारिश हुई थी यहां जब परमाणु बम फेंका गया तब। बारहवां क्वेश्चन, हाल ही में औपचारिक रूप से बाइडू थ्री नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम की वैश्विक सेवाओं की शुरुआत किसने की है? तो इस Beidou three navigation satellite system की वैश्विक सेवाओं की शुरुआत चीन देश ने की है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, चीन देश। तो देखो, बाइडू नेविगेशन सिस्टम को कुल तीन चरणों में विकसित किया गया है, जिसमें पहला चरण केवल चीन तक सीमित था, वहीं दूसरा चरण बाइडू टू एशिया प्रशांत क्षेत्र तक सीमित था और तीसरे चरण यानी कि बाइडू थ्री के तहत यह प्रणाली विश्व के सभी क्षेत्रों में कार्य करने में सक्षम होगी। जिस तरह अमेरिका में जीपीएस सिस्टम है, उसी तरह यह बाइडू सिस्टम लागू की गई है चीन के द्वारा। और जब चीन की बात आती है तो चीन की कैपिटल का नाम है बीजिंग, चीन के राष्ट्रपति है शी जिनपिंग और चीन की करेंसी है रेनमिनबी। तो जिस तरह मुझे याद है वो भी आपके दिमाग में तुरंत क्लिक कर जाना चाहिए। तेरहवां क्वेश्चन, हाल ही में एनजीटी यानी कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की दक्षिणी पीठ ने किस द्वीप में नारियल के वृक्ष की कटाई पर अंतरिम रोक लगा दी है? एनजीटी यानी कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल और उनकी जो दक्षिणी पीठ है उन्होंने हाल ही में एक द्वीप है जो लक्षद्वीप का ही एक द्वीप है, इसका नाम है अगत्ती। क्या नाम है? अगत्ती द्वीप में नारियल के वृक्षों की कटाई पर अंतरिम अंतरिम रोक लगा दी गई है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है यह द्वीप। लेकिन यह क्यों किया गया है वो भी एक क्वेश्चन बनता है। तो पहले तो एनजीटी का पूरा नाम आपने याद रख लिया, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण। और यह निर्णय समुद्र तट पर सड़क निर्माण के उद्देश्य से काटे जा रहे नारियल के वृक्षों की कटाई को देखते हुए एक स्थानीय व्यक्ति द्वारा याचिका दायर करने के बाद यह डिसीजन लिया गया है एनजीटी के द्वारा। और यहां जब हम जिक्र करते हैं अगत्ती द्वीप की, तो अगत्ती द्वीप कोच्चि से लगभग चार सौ उनसठ किलोमीटर की दूरी पर तथा कवरत्ती द्वीप के पश्चिम में स्थित है। और मत्स्य पालन के बाद जूट और खोपरा यानी कि नारियली गिरी यहाँ के मुख्य उद्योग है। और यहाँ मार्च से मई तक साल का सबसे गर्म समय होता है और यहाँ वार्षिक औसत वर्षा 1600 मिलीमीटर तक की होती है। तो यह फैक्ट है अगत्ती द्वीप के। और यहाँ आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत यह द्वीप है और वहां हाल ही में एनजीटी को लेकर यह इश्यू पैदा हुआ है। और अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन के। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, निम्न में से कौन सा शहर आंध्र प्रदेश की न्यायिक राजधानी बना? आंध्र प्रदेश की न्यायिक राजधानी बना है कर्नूल और आंध्र प्रदेश की विधायी राजधानी है अमरावती, लेकिन आंध्र प्रदेश की कार्यकारी राजधानी है विशाखापत्तनम, जो यहाँ तट पर स्थित है। तो इन तीन राजधानियों को लेकर सुर्खियों में है और यह है न्यायिक राजधानी कर्नूल। ओके दोस्तों, और इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है सुरेश शियाल, जो गुजरात भावनगर तलाजा से है। प्रियंका बात जाडेजा, उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। चेतन वाघ ने इसके बारे में डिटेल में बताया, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। रणजीत सिंह वाघेला, उन्होंने भी कर्नूल को आंध्र प्रदेश की न्यायिक राजधानी बताया। तो आमिर खान पठान, वो हिंगोली से बिलोंग करते हैं और उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। मुकेश कुकड़िया, उन्होंने बहुत ही खूबसूरत तरीके से आंसर दिया है गुजरात राजकोट जसदण बरवाला से कि आंध्र प्रदेश की जो न्यायिक राजधानी है वो कर्नूल, विधायी राजधानी है अमरावती, विशाखापत्तनम है वो कार्यकारी राजधानी बनेगा। और हमारे और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड है वो है विकास कुमार जल गोविंद चाक, उन्होंने भी लिखा है कि दक्षिण अफ्रीका के मॉडल पर यह जी एन राव की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था और उन्होंने यह हाल ही में डिसीजन लिया गया है। तो बहुत ही अच्छी बात बताई विकास कुमार, बहुत बहुत धन्यवाद। और हेमराज माली जो राजस्थान से बिलोंग करते हैं, उन्होंने भी क्वेश्चन का सही आंसर दिया। सूरत से हर्ष अंतानी, डिटेल में आंसर लिखने के लिए धन्यवाद। और राठौड़ अंजलि, उन्होंने भी लिखा है कि सी कर्नूल वो आंध्र प्रदेश की जुडिशियल कैपिटल बनेगी। और वडोदरा से राठौड़ अंजलि ने सही आंसर भेजा। आप सभी दोस्तों को सही आंसर देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ए रहा स्क्रीन पर। इस साल यानी कि 2020 में हिंदुस्तानी राखी अभियान किसने चलाया? कल ही मैंने आपको इसके बारे में डिटेल में बताया था कि इस साल 2020 में हिंदुस्तानी राखी अभियान किसने चलाया। आंसर देना है नीचे कमेंट बॉक्स में, आंसर देना मत भूलिएगा। और राखी का त्योहार यानी कि रक्षाबंधन हाल ही में मनाया गया, तो आपने भी मनाया होगा। बहुत ही अच्छे तरीके से हमारे भारत देश में यह मनाया जाता है। और दोस्तों इस खूबसूरत क्वेश्चन का आंसर लिखना मत भूलिएगा। और आज का वीडियो अच्छा लगा है तो फेसबुक, व्हाट्सएप और टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो के लिंक आपके दोस्तों को शेयर करना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।